जब तूट जाए उम्मीद या मन हो उदास तो हिम्मत बांधने के लिए ओशो को सुने. जीवन में शांती चाहते हैं, तो दुसरों की शिकायते करने से बहतर है खुद को बदल ले. क्योंकि पुरी दुनिया में कारपेट बिचाने से खुद के पेरों में चपल पहन लेना अधिक सरल है. इन्हें पढ़ने के बाद आपकी निराशा दूर हो जाएगी. सभी के जिन्दगी में उतार चड़ाव लगा रहता है. कोई काम कभी बिगड़ जाता है तो कभी अच्छा बहुत अच्छा हो जाता है. साफ शब्दों में कहा जाएं तो हर दिन एक जैसा नहीं होता है. इसलिए ज्यादा शिकायत करने, निराश होने, हार मानकर से बना काम भी बिगड़ जाता है. कोशिश करनी चाहिए कि जो मिले उसमें खुश रहे और हर दिन अच्छा करने की कोशिश करें और निरंतर आगे बढ़ते रहें. अगर जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो मेहंत पर विश्वास करें. किस्मत की आजमाईश तो जुए में होती है. जीवन में शांती चाहते हैं तो दुसरों की शिकायते करने से बहतर है खुद को बदल ले. क्योंकि पुरी दुनिया में कारपेट बिछाने से खुद के पेरों में चपल पहन लेना अधिक सरल है. अपने लक्ष के लिए जोशीले और जुनूनी बनिये, विश्वास रखिये, परिश्रम का फल सफलता ही है. समझनी है जिंदगी तो पिछे देखो, जीनी है जिंदगी तो आगे देखो. घायल तो यहां हर परिंदा है, मगर जो फिर से उड़ सका वहीं जिंदा है. एक दिन वर्षों का संघर्ष, बहुत खूबसूरत तरीके से तुमसे टकराएगा. हर छोटा बदलाव बड़ी काम्याबी का हिस्सा होता है. जो रातों को कोशिशों में गवा देते हैं, वहीं सपनों की चिंगारी को और हवा देते हैं. जिंदगी जीने के लिए बहुत ही साहस की जरूरत होती है, इसलिए यह सोचना बंद ना करें कि आपकी जिंदगी एक साहस कार्य है. आपके पास तब तक कोई सुरक्षा नहीं है, जब तक आप बहादुरी से, रोमांचक ढंग से, कलपनाशील रूप से नहीं जी सकते, जब तक आप क्षमता के बजाए चुनोती नहीं चुन सकते. जिंदगी की सबसे खूबसूरत बात ये महसूस करना है, कि हम है, भले ही दर्द में हैं, लेकिन है. सांस लेना कोई नहीं भूलता सब याद रखते है, क्योंकि यही जीवन का रहस्य है. इस जीवन में मैं पूरी तरह से इनसान हूँ, महसूस करना, देना, लेना, हंसना, खोना, मिलना, नाचना, प्यार करना, इनसान बनना. ये सारी चीजे इनसान के जीवन का एक एहम हिस्सा है. चिंता करने से ज्यादा जरूरी है खुश रहना.